प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं HCF यानी कि महत्तम संवर्तक से जुड़ा हुआ ए टू जेड कंसेप्ट जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। और हाँ, आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन आए तो हमको बनाना के ढंग से चाहिए, इसकी चर्चा करने वाले हैं। अतः अंत तक जरूर इसको एक दो बार आप देखिएगा, सारे कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। कहता है वह बड़ी से बड़ी संख्या भैया हमको बता दो जिससे 200 और 432 को अगर हम भाग दें, विभाजित करें तो शेष भैया 2 और 3 बचे। ध्यान देना, अलग अलग जब शेष बचने की बात करें तो संख्या में से शेष को घटाकर उसका मसा निकाल देते हैं, यही इसका बेसिक है, वही उसका उत्तर होता है। तो गौर करिएगा, बनाने का तरीका यहां पे समझिएगा आप। तो पहले संख्या में से शेष को घटाएंगे तो 200 में से 2 गया, क्या बच जाएगा दोस्त एक सौ अंठानवे, और दूसरा 432 में से 3 को घटाओगे तो बच जाएगा 429, और इसका हम निकाल देंगे महत्तम संवर्तक, यही हमारा उत्तर होगा। लेकिन क्या महत्तम संवर्तक हमें निकालना चाहिए? नहीं भैया, सीधे ऑप्शन देखना चाहिए हमको, ठीक है। ऑप्शन कैसे देखोगे तो कहता है महत्तम संवर्तक वह बड़ा से बड़ा संख्या होता है जो दोनों संख्या को पूरा पूरा काट देता है। पूरा पूरा काटने का मतलब वह संख्या हुआ जिसका प्रत्येक पार्ट ये दोनों में समाहित हो, प्रत्येक पार्ट इसका दोनों में समाहित होगा तब ये पूरा पूरा काटेगा। अब आप गौर फरमाओगे, यहां पे पहला संख्या यहां पे दिया है 24, क्या दिया है दोस्त 24, तो 24 में भैया 2 है, है या नहीं है? 2, 12 दूनी 24, 2 है या नहीं है? यानी ये संख्या को कटने के लिए दोनों संख्या में भी 2 होनी चाहिए। गौर से देखो, क्या ये 429 में, क्या ये 429 में आपको कहीं 2 नजर आ रहा है? या 429 क्या 2 से कटेगा? भैया 429 या 2 से नहीं कटेगा तो ये 24 से कैसे कट जाएगा? पहला ऑप्शन खल्लास। अगर हम ऑप्शन बी पे विचार करेंगे भैया तो 8 में भी 2 है, नहीं दो दूनी चार दूनी आठ, दो है या नहीं? यानी इससे वही संख्या कटेगा जिसको में तीन गो दो हो, दो दूनी चार दूनी आठ होता है ना भैया, दो दूनी चार दूनी आठ, जिसको में तीन गो दो हो वही संख्या ई आठ से कट सकता है। गौर से देखो, इसको में तीन गो क्या है, इसमें तो एक भी दो नहीं है, यानी ये संख्या आठ से भी भैया नहीं कटेगा, अतः ये दोनों का मसा आठ भी नहीं होगा, ये बात समझ लेना। अब बात आई चौवालीस का, तो चौवालीस होता है भैया ग्यारह चौ चौवालीस, यानी यहाँ पे भी दो आ रहा है, चार आ रहा, आ रहा है या नहीं आ रहा? तो दो इसमें होनी चाहिए ना, तो देखो यहां पे दो है क्या? तो कहोगे नहीं भैया इसमें दो नहीं है, अतः ये चौवालीस से भी नहीं कटेगा, अतः ये भी आपका उत्तर नहीं हो सकता। यानी ये दोनों का मासा चौबीस आठ चौवालीस नहीं हो सकता, तो होगा कौन? तैतीस। आंख मुन के मार देंगे, क्यों? क्योंकि हमें कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि चार में से एक सही है ना, तो तीन जब गलत हुआ तो चौथा क्या हो जाएगा? सही होगा। ऐसे मासा निकालने का शौक है निकालना। जैसे यहां पे क्वेश्चन को देखिए गौर से, अब ये क्वेश्चन को देखोगे तो कहता है कि वह सबसे बड़ी से बड़ी संख्या कौन है जिससे तिरसठ, सतहत्तर और अंठानवे को विभाजित किया जाए, यानी कि भाग दिया जाए, तो शेष क्रमशः तीन, पांच और दो बचे। तरीका तो वही है, संख्या में से शेष को घटाकर उसका क्या निकाल देंगे? मसा। हम लिखेंगे नहीं, यहीं पे हम घटा सकते हैं, साठ बहत्तर कर सकते हैं, लेकिन हम लिख के बताते हैं यहाँ पे संख्या में से शेष को घटाओ, क्या आएगा दो साठ, सत्तर में से पांच को घटाओ क्या आ जाएगा बहत्तर, और यहाँ पे अंठानवे में से दो को घटाओ बच जाएगा छियानवे, और इसका जो मासा आएगा दोस्त वही आपका उत्तर होगा।
वही आपका उत्तर होगा। तो गौर करिएगा, यहाँ पे हमें चेक करना है ऑप्शन से, कुछ नहीं, सीधे ऑप्शन से चेक करना है। यहाँ पे वही इसका मसा हो सकता है जिसका प्रत्येक पार्ट भैया ये तीनों में समाहित हो। पहला ऑप्शन है दस, दस में भैया दो और पाँच है। आप ही बताओ इसको में कहीं पाँच नजर आ रहा है क्या? नहीं, नहीं, अतः ये संख्या दस से कटेगा ही नहीं, तो ये तीनों का मसा दस कैसे हो सकता। अब यहाँ पे हम बात करते हैं दूसरा ऑप्शन यानी कि नौ, नौ का, नौ से वही संख्या कटेगा जिसको में नौ जरूर होगा। अब गौर करो यहाँ पे, क्या इसको में नौ है? तो कहोगे देखो नौ से चेक करने का तरीका है शेष से बच जाएगा, है ना, जोड़ा बनाते हैं नौ का ना, यानी कि इसको में भैया नौ नहीं है, है ना, नौ से ये संख्या नहीं कट सकता, अतः ये भी ये नौ से नहीं कटेगा। तो क्या ये तीनों का मसा क्या नौ हो सकता है? तो कहोगे नहीं भैया नौ नहीं हो सकता। अब बच गया भैया आठ, कौन बच गया? आठ। अगर आठ की हम यहाँ पे बात करें, कौन कलर लेते हैं? काला लेते हैं। अगर आठ की अगर हम बात करें तो आठ में भैया तीन गो दो है, तीन गो दो है, क्लियर है, है ना। अब यहाँ पे ध्यान देना, अब इसको मैं अगर गौर करते हो, इसमें गौर करते हो तो इसका मतलब होता है पंद्रह चौ साठ, यानी दो गुना दो, मात्र दो गो दो है। तो क्या ये संख्या आठ से कटेगा? ये संख्या आठ से कटेगा? तो कहेंगे नहीं कटेगा। तो कटेगा कौन भैया? तो सी। आपका उत्तर कौन हो जाएगा? सी। तीन गलत है, क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना, बहुत सा भाई जब इसको बनाने लगेंगे महत्तम समवर्तक निकाल कर, तो उनको नजर आएगा कि ये तो क्वेश्चन ही गलत है, है ना, लेकिन क्वेश्चन गलत नहीं है। गौर करना, अगर हम मसा निकालेंगे दोस्त तो ये दोनों का हम पहले अंतर निकालेंगे, कितना आ गया? बारह। अब हम बारह को देखेंगे, बारह से साठ भी कट रहा है, वर्षा का बहत्तर और बारह अट्ठे छियानवे, तीनों कट रहा है बारह से, यानी इसका मासा दोस्त क्या होगा? बारह आता है। इसका आंसर कौन होगा? बारह। लेकिन कहीं भी ऑप्शन में बारह है क्या? लेकिन फिर भी क्वेश्चन गलत नहीं है, क्वेश्चन सही है। हाँ, अगर ये ऑप्शन ना दिया होता और हमसे इसका क्वेश्चन पूछता तो हम बताते कि इसका आंसर आएगा बारह, आंसर आएगा बारह। क्यों? बड़ा से बड़ा पूछा था। देखो बारह से तिरसठ भागा दो, बारह पच्चीस साठ, शेष तीन आएगा कि नहीं? बारह से सतहत्तर में भागा दो, वर्षा का बहत्तर, शेष पाँच आएगा कि नहीं? बारह से अंठानवे भागा दो, बारह अट्ठे छियानवे, शेष दो आएगा कि नहीं? यानी वह बड़ा से बड़ा संख्या कौन हुआ? बारह हुआ, जिससे ये तीनों में भागा देने पर ये तीनों शेष आएगा। लेकिन ऑप्शन में बारह तो है ही नहीं, है ना। आता यहाँ पे चार ऑप्शन देने के बाद क्वेश्चन का रूप जो है बदल जाता है दोस्त। अगर ये ऑप्शन नहीं रहता तो इसका सही उत्तर होता बारह, लेकिन जब ऑप्शन दे दिया तो क्वेश्चन पूछने का मतलब ये हो गया कि वह बड़ा से बड़ा संख्या ये चारों में से कौन है, ये चारों में से कौन है जिससे हम ये तीनों में भागा दें तो शेष तीन पांच दो प्राप्त हो। क्लियर है? तो ये चारों में से कौन है तो उत्तर कौन हो जाएगा? छह हो जाएगा। क्यों? क्योंकि छह से भागा दो दस का साठ से तीन आएगा, छह से भागा दो वर्षा का बहत्तर से पांच आएगा, छह से भागा दो इसमें, है ना, तो सोलह सौ छियानवे, शेष दो आएगा। क्लियर है? आइए बात समझ में। यानी ऑप्शन अगर दिया हुआ है तब ये क्वेश्चन सही है, अगर ऑप्शन नहीं दिया हुआ है तो उत्तर इसका बारह आएगा, इस प्रकार का ऑप्शन है तो उत्तर इसका छह आएगा। ये बात आप समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन में। अगर ये क्वेश्चन की भैया हम बात करें यहाँ पे क्वेश्चन नंबर अड़तीस का, तो कहता है वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगा जिससे साठ, डेढ़ सौ और दो सौ पचासी को भाग करने पर प्रत्येक दशा में समान शेष बचे, प्रत्येक दशा में समान शेष बचे और वह शेष दिया हुआ भी नहीं है। इस क्वेश्चन में देखो इसमें शेष दिया हुआ था, इस क्वेश्चन में देखो इसमें शेष दिया हुआ था, चाहे शेष समान बचे या असमान बचे लेकिन शेष दिया हुआ हो तो संख्या में से शेष को घटाकर, संख्या में से शेष को घटाकर उसका मसा निकाल देंगे, उत्तर आ जाएगा। लेकिन लेकिन यहां पे ध्यान देना, लेकिन अगर शेष समान बचे और वह शेष दिया हुआ ना हो तो एक दूसरे में से, एक दूसरे में से संख्या को घटाकर मसा निकालते हैं। यानी हम करेंगे पहले डेढ़ सौ में से, यहां लिख देते हैं पूरा डिटेल, डेढ़ सौ में से पहले साठ को घटाएंगे, फिर दो सौ पचासी में से डेढ़ सौ को घटाएंगे, समझना बात को, डेढ़ सौ को घटाएंगे, फिर दो सौ पचासी में से साठ को घटाएंगे, दो सौ पचासी में से साठ को घटाएंगे और भैया इसका मासा निकालेंगे, वही मेरा आंसर होगा। याद रखना कौन स्थिति में, जब जब बड़ी से बड़ी संख्या से किसी भी संख्या में भागा दिया जाए और समान शेष बचे और वह शेष दिया हुआ ना हो, तब एक दूसरा में से संख्या को घटाकर मसा निकाल देना। याद रखना, यही याद रखना, एक दूसरा में से संख्या को घटाकर मसा निकाल देना। यानी डेढ़ सौ में से साठ को घटा दो, दो सौ पचासी में से डेढ़ सौ घटा दो, फिर दो सौ पचासी में से साठ को घटा दो और उसका क्या निकाल दो, मसा। लेकिन शेष समान बचे और शेष अगर दिया हुआ हो तो भैया यही नियम लागू होगा कि संख्या से शेष को घटाकर मसा निकालना। चलो अब इसको हम देखते हैं, इसको यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे अगर इसको घटाओगे बच जाएगा नब्बे, इसको घटाओगे भैया पाँच तीन एक सौ पैंतीस, इसको घटाओगे भैया पाँच दो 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 सौ पच्चीस बचेगा। इसका क्या निकालना है दोस्त, हमें मासा निकालना है। क्लियर है, वही मेरा क्या होगा उत्तर। लेकिन मासा हम इसका निकालने नहीं जाएंगे, हम चारों ऑप्शन को देखेंगे, वही इसका मासा होगा जो ये तीनों को काट देगा। अब यहां पर देखो क्या है, तीस, तीस में भैया तीन गुना दस यानी तीन भी है और दस भी है, यानी इससे ये तीनों कटने के लिए तीनों में कम दस तो होना ही चाहिए, तीन तो होना ही चाहिए। देखो इसको में दस है, इसमें दस है, नहीं है, अतः ए ऑप्शन आपका नहीं हो सकता। अब हम बात करते हैं दूसरा ऑप्शन पर। दूसरा ऑप्शन है पच्चीस। पच्चीस से कटने के लिए दो गो पांच चाहिए, संख्या में दो गो पांच चाहिए, यानी ये भी कर सकते हैं पच्चीस से कटने के लिए अंतिम, अंतिम दो अंक जीरो हो या 25 से कटने वाला हो। 35 को देखो, अंतिम दो अंक क्या है, 35 है, ना ही तो अंत में दो को जीरो है और ना ही 25 से कटने वाला है, यानी कि 25 से 135 नहीं कट सकता, अतः ये तीनों का ये मासा नहीं हो सकता। अब बात आती है यहाँ पे 55 का। अब बात आती है यहाँ पे 55 का। 55 से कटने के लिए भैया 11 और 5 चाहिए, 11 और 5 चाहिए, यानी 11 से भी कटना चाहिए और 5 से भी कटना चाहिए। गौर से फरमाओ, 90 में 90 में 11 है क्या? नहीं है, यानी कि 11 से 90 कटेगा क्या? नहीं कटेगा, यानी ये भी आपका ऑप्शन नहीं होगा। तो ऑप्शन कौन होगा? तो कहेंगे सी होगा। जब तीन गलत हुआ तो चौथा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। देखो ये नियम का यूज करके बनाने का आदत डाल लेना, एग्जाम में बहुत समय बता देगा। चलिए भैया बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहां पे ध्यान दीजिएगा ये वाला क्वेश्चन को, ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चन बनाने से पहले एक क्वेश्चन पहले और है जो आपके लिए हम छोड़ रहे हैं। ये क्वेश्चन कहता है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन है जिससे, यहाँ पे ये जिससे नहीं होना चाहिए, जिससे 391 और 318 को विभाजित करने पर शेष क्रमशः 7 और 6 प्राप्त हो। ये आप उत्तर देंगे, संख्या में से शेष को घटाकर क्या निकालेंगे? मसा निकालेंगे, लेकिन निकालेंगे नहीं, ऑप्शन से बनाएंगे, ठीक है। इसका उत्तर आप कमेंट्स बॉक्स में देंगे। और जो विद्यार्थी मेरा अभी तक ऐप यानी कि KTC classes का ऐप जो प्ले स्टोर पर है, अगर डाउनलोड नहीं किए हैं तो वो डाउनलोड कर लेंगे। अब देखो ये क्वेश्चन को, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ था, यहाँ पे गौर करो। और दशमलव का मासा लासा निकालना भी हम बता चुके हैं, ध्यान से समझना। कहता है वह सबसे बड़ी वर्गाकार टाइल्स की भुजा की लंबाई क्या होगी जिसका उपयोग तेरह सौ बानवे और भैया 522 सेंटीमीटर चौड़ी टाइल्स की फर्श बनाने के लिए किया जा सकता है। क्लियर है? तो कभी भी यहाँ पे ध्यान देना, आयताकार, कभी भी आयताकार क्षेत्र में है ना, बड़ा से बड़ा वर्गाकार टाइल्स बिछाने की बात हो तो वह वर्गाकार टाइल्स की जो भुजा होगी ना, ये दोनों का मसा होता है, ये दोनों का क्या होगा? मसा होगा। क्लियर है? वही आपका क्या होगा? उत्तर होगा। देखो हम यहाँ से दशमलव को भैया हटा लिए हैं, हम यहाँ पे दशमलव को हटा लिए, क्यों हटाए हैं यहाँ पे गौर करो। अब इसको मतलब हम सीधे लिखेंगे, यहाँ दशमलव अंठावन लिखा हुआ है, इसका मतलब हो गया एक दशमलव सोलह, इसका मतलब हो गया एक दशमलव चौहत्तर, और इसका मतलब हो गया दशमलव सतासी। ये बात समझ रहे हो ना? अगर दशमलव में संख्या रहता तो इसका मासा जो है ए होता, अगर दशमलव में संख्या नहीं रहेगा तो इसका मासा क्या होगा? अंठावन होगा, एक सौ सोलह होगा, एक सौ चौहत्तर होगा या सतासी होगा। क्लियर है? अतः दशमलव छोड़ के हम बनाने का आदत डालेंगे इसमें, दशमलव यहां से हटा दिए, यहां से भी दशमलव हटा के पढ़ लो, बस बन जाएगा। अब यहां पे ध्यान देना, मासा, ये दोनों का मासा, वह बड़ा से बड़ा संख्या जो दोनों को काट दे, और वह निकालने के लिए क्या निकालते हो यहाँ पे अंतर, यानी कि दो में से दो गया जीरो, नौ में से दो गया सात, तेरह में से पाँच गया आठ, आठ सौ सत्तर। अब ये देखो कि आठ सौ सत्तर को काटने वाला इस चारों में से बड़ा से बड़ा संख्या कौन है, दशमलव छोड़ के देखना, ठीक है, वो बड़ा से बड़ा संख्या कौन है। तो तुम कहोगे भैया कि अगर सबसे बड़ा की बात करें तो एक सौ चौहत्तर है, है ना, सतासी, एक सौ सोलह, अंठानवे, तीनों से बड़ा एक सौ चौहत्तर है। तो इसे चेक कर लो ना, इससे चेक कर लो कि ये कटता है कि नहीं। अंत में सुनना है तो इसमें 500 गुना करने पे आएगा। देखो तो पाँच सौ बीस के शून्य बाकी दो, सत्रह पच्चीस पचासी या दो सतासी, बिल्कुल भैया ये कट रहा है, यानी इसका मासा कौन होगा, एक सौ चौहत्तर होगा। यानी कि दशमलव देखोगे तो एक दशमलव चौहत्तर यानी कि एक मीटर चौहत्तर सेंटीमीटर, यानी वो वर्गाकार टाइल्स के भुजा क्या होगा, एक मीटर चौहत्तर सेंटीमीटर। क्लियर है? हमें लगता है ये बात ही समझ गए होंगे। बस इसी के साथ हम क्लास को समाप्त करना चाहेंगे। मिलेंगे अगले क्लास में, जब तक खुश रहिए, मगन रहिए। Okay, bye bye.